टूट ही गया था तेंदुलकर का महारिकॉर्ड। गौतम गंभीर की एक पनौती ने विराट कोहली को कर दिया बर्बाद और बन गया अनोखा रिकॉर्ड। रोने लगे किंग कोहली। धर्मशाला में भी बन गया था पुणे जैसा संयोग। कोहली ने शतक के लिए लगा दी थी पूरी अपनी जान की बाजी। विरोधी टीमों पर फैंस का फूटा गुस्सा। जैसा संयोग पिछले मैच में पुणे में बांग्लादेश के खिलाफ बना था, ठीक उसी तरह का संयोग बीती रात पहाड़ों की वादियों में कीवियों के खिलाफ भी देखने को मिला। बांग्लादेश के खिलाफ टीम इंडिया को मैच जीतने के लिए 20 रन चाहिए थे और उस टाइम विराट कोहली को भी अपना शतक पूरा करने के लिए 20 रनों की ज़रूरत थी। तब केएल राहुल ने अपनी कुर्बानी देते हुए एक भी रन बनाने से इनकार कर दिए थे और सिर्फ बल्ला लेकर दूसरी साइड दर्शक ही बनकर खड़े रह गए थे और किंग कोहली ने अकेले सभी गेंद खेलते हुए शतक मारा था। पूरा पुणे का स्टेडियम कोहली के सम्मान में झुककर विराट कोहली को सलामी देने लगा था। ठीक उसी तरह बीती रात न्यूजीलैंड के खिलाफ जब टीम इंडिया को इतिहास रचने के लिए 30 रन चाहिए थे और विराट कोहली को भी अपना शतक पूरा करने के लिए 23 रन चाहिए थे। केएल राहुल की तरह इस बार जडेजा ने अपनी कुर्बानी नहीं दी क्योंकि यह कीवियों के खिलाफ सम्मान की लड़ाई थी। 25 सालों से लगे कलंक को मिटाना था, ऊपर से ज़्यादा ओवर भी नहीं बचे थे। सभी दर्शक यह मान चुके थे कि शायद विराट कोहली आज शतक नहीं बना पाएंगे। लेकिन दोस्तों विराट कोहली ने भी कसम खाकर मैदान में उतरे थे कि आज कुछ भी हो जाए तेंदुलकर के महारिकॉर्ड को तहस नहस कर देना है। बांग्लादेश वाले मैच में अनुष्का भाभी भी आई हुई थी विराट कोहली का हौसला बढ़ाने के लिए। विराट कोहली के हर एक चौके छक्के पर स्टेडियम पर बैठी अनुष्का शर्मा जोर जोर से तालियां बजा रही थी, लेकिन इस मैच में अनुष्का भाभी नहीं थी। इसी वजह से विराट कोहली का बॉडी लैंग्वेज भी थोड़ा सा डगमगा रहा था। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब टीम इंडिया को मैच जीतने के लिए 20 रन चाहिए होते हैं और अपने किंग कोहली को भी तेंदुलकर के महारिकॉर्ड को तहस नहस करने के लिए 19 रन चाहिए होते हैं। बिल्कुल बांग्लादेश वाले मैच की तरह माहौल बन गया था। पारी का सैंतालीसवां ओवर ट्रेंट बोल्ट लेकर आते हैं। बोल्ट के पहली ही गेंद पर विराट कोहली ने मिड विकेट के ऊपर से शानदार छक्का मार देते हैं। पूरा स्टेडियम कोहली कोहली के नारों से गूंजने लगता है। हर कोई कोहली के सम्मान में खड़ा हो जाता है। बोल्ट के अगली ही गेंद पर विराट कोहली ने सामने की तरफ झन्नाटेदार चौका पेल देते हैं। अब हर कोई कोहली का शतक पूरा हो जाए इस वजह से ऊपर वाले से दुआएं करने लगते हैं। तो वहीं कमेंट्री कर रहे कोहली के दुश्मन माने जाने वाले गौतम गंभीर कह रहे थे कि शतक के पीछे भागने की बजाय टीम को मैच जिताने की कोशिश करना चाहिए। गौतम गंभीर अंदर ही अंदर चाहते थे कि इंडिया इस, इस मैच में जीत जाए, लेकिन विराट कोहली शतक ना बना पाए अपना। अब टीम इंडिया को न्यूजीलैंड के खिलाफ इतिहास रचने के लिए सात रन चाहिए थे, तो वहीं पर विराट कोहली को भी अपना शतक पूरा करने के लिए सात रन चाहिए थे। पारी का अड़तालीसवां ओवर मैट हेनरी लेकर आते हैं। मैट हेनरी के पहली ही गेंद पर विराट कोहली धीरे से खेलकर दो रन ले लेते हैं। अब टीम इंडिया को मैच जीतने के लिए पाँच रन चाहिए होते हैं और विराट कोहली को शतक बनाने के लिए भी पाँच रन चाहिए होते हैं। मैट हेनरी की दूसरी गेंद डॉट चली जाती है।
इस गेंद पर कोई रन नहीं बनता है और तीसरी गेंद पर viratkohli छक्का मारकर अपना शतक पूरा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन बाउंड्री लाइन पर वह कैच आउट हो जाते हैं। इस तरह से viratkohli पंचानवे रनों पर आउट हो जाते हैं। हालांकि इसके अगली ही गेंद पर रविंद्र जडेजा ने चौका मारकर टीम इंडिया को मैच जिता देते हैं और टीम इंडिया 25 सालों बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ किसी विश्व कप में मैच जीतने में कामयाब होती है। लेकिन दोस्तों इस मैच में viratkohli ने जिस तरह से बल्लेबाजी करी है, जिस तरह से viratkohli एक तरफ से चट्टान बनकर खड़े हो गए थे, जिस तरह से viratkohli ने एक तरफा मैच कर दिया था टीम इंडिया के लिए, viratkohli की बल्लेबाजी आप लोगों को कैसी लगी? अगर आप, अगर आप लोग भी viratkohli को प्रेजेंट टाइम का दुनिया का सबसे खतरनाक बल्लेबाज मानते हैं तो viratkohli के सम्मान में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को भी ऑन कर लीजिए।